वन से 15 जनवरी तक विंटर वेकेशनकुछ प्राइवेट स्कूलों में सर्दी की छुट्टियां क्रिसमस से ही शुरू हो जाएंगी। विस, नई दिल्ली दिल्ली के सभी सरकारी स्कूलों में 1 जनवरी से 15 जनवरी तक सदियों की छुट्टियां होगी। ज्यादातर प्राइवेट स्कूल भी अगले हफ्ते या 1 जनवरी से विंटर वेकेशन के लिए 15 दिन तक बंद रहेंगे। इस दौरान स्कूलों में सीनियर्स के लिए लिए रिविजन क्लासेज चलेंगी। दिल्ली के शिक्षा निदेशालय ने विंटर वेकेशन का ऐलान किया है। हालांकि क्लास 9 से क्लास 12 के स्टूडेंट्स के लिए रेमेडियल क्लासेज चलेंगी। निदेशालय का कहना है कि इन क्लासेज की मदद से बच्चों को एग्जाम के लिए बेसिक कॉन्सेप्ट को रिवाइज करने में मदद मिलेगी। रेमेडियल क्लासेज 2 जनवरी से 14 जनवरी तक चलेंगी। अगर जगह की कमी रहती है तो इवनिंग शिफ्ट वाले स्कूलों के हेड अपने जिले के डीडीई से सलाह लेकर शाम के वक्त भी क्लास ले सकते हैं। सुबह की शिफ्ट के लिए स्टूडेंट्स को सुबह साढ़े आठ बजे से बारह बज के पचास मिनट बजे तक आना होगा और फाइल फोटो ठंड और धुंध के लिए नियम। ज्यादातर प्राइवेट स्कूल भी तीन माइनस एक जनवरी से विंटर वेकेशन कर रहे हैं। कई स्कूल 26 दिसंबर से ही छुट्टियां रख रहे हैं। कुछ स्कूलों में क्रिसमस से छुट्टियां शुरू हो रही है। बढ़ती ठंड धुंध को देखते हुए भी पेरेंट्स का कहना है कि या तो जल्द विंटर वेकेशन रखे जाएं या फिर स्कूल टाइमिंग देरी से कर दी जाए। कई स्कूलों का कहना है कि वे जल्द फैसला करेंगे। पेरेंट्स का कहना है कि बच्चों को स्कूलों के लिए सुबह छह माइनस तीस बजे निकलना पड़ता है। उस वक्त ठंड के साथ धुंध भी रहती है। एनसीआर में स्कूलों की टाइमिंग 10 बजे से कर दिया गया है। यूपी, पंजाब में कई जगह इसे नौ माइनस दस बजे किया है। टीचर्स को 8 बजे से 1 बजे तक, शाम की शिफ्ट के लिए स्टूडेंट्स को डेढ़ बजे बजे से पाँच बज के पचास मिनट बजे तक स्कूल में रहना होगा और टीचर्स को 1 से 6 बजे तक। रोजाना एक एक घंटे के 4 पीरियड होंगे। क्लास 9 और 10 के लिए इंग्लिश, साइंस और मैथ्स रोजाना पढ़ाने होंगे। बाकी सब्जेक्ट के लिए स्कूल प्रिंसिपल रिजल्ट की समीक्षा कर फैसला ले सकता है।